जिया माली प्या बाथे माद अच्छे माद अच्छे मैं गाई का उजाला यादो यूपी आजमगर के धर्ती से आप लोगन के बीच में एक भी रस्क भी रहा जो हमारे नवजवान भाईयों की फर्माईश थी कि उजाला जी फिर से एक बार उसी जोस खरोस में बीरस का बिरहा गाई है तो बड़े उमीद के साथ मैं इस बीरहे को गाने चल रही हूँ आप लोग जरूर आशिरबाद दीजिएगा बिरहा में चार लाइन भूमिका में भावा माष्टर सहाब तो शलकती उन जमानों के रग में जमानी पन का बिजली तहकती है याँखो में ज्वाला हिपमते हावसला उनके छाती में है भर्ज भर्जो पहादेत खूडो का नाला पाक हरकस गरबाज आया नहीं चरकच्छा तीप तेरे हब भर तेंगे सोला मुशा फिर कभी हम जुकेंगे नहीं समझो जिगर मेरा पारुद का गोला ए बाबू हमारे हिंदुस्तान के सेर जवानों की आवाज है अगर हमारे हिंदुस्तान के ओपर बुरी निगाह से देखेगा ते तरी आखे हम लोग निकाल लेंगे लेकिन कभी जेक लाइन बड़ा बढ़ियां कवाली कभाव लिखत हो माश्टर सहाब तेरे दरिबारी का जलिके करीना हम भी देखेंगे भापर आप लोग गवर करीम कहना है क्या संभल जा संभल जा वक्त है पाजी नहीं छेड़ो जवानी जला देंगे तरी बस्ती लगा कर आग पानी में कहानी पर गवर करेंगे बाबू कहानी कहां से कैसे लिखल गई माश्टर सहाब जवरी का लाइन मा एक एक लाइन भरिया के रहे माश्टर सहाब मन सुबा पुरा ना होगा आसा प्थिरेगा पानी नफरक्चिया भरका कर जूठे पंते हो सानी आजम गड़ जिला के अंदर छठिया भकस बात्यागी थे सब को बिजय शिया दो वक्ते सब हत्या नुलागी जियो सेर्फ कहानी पर आप लोग गोर करी हैं बाबू हमरे आजम गड़ जिला कश्बा सठियाओं के रहे वाला शत्य बिजय सिंभाउजी जेकरे आउरत का नाम बाबू बतावल गल सुरसती एक बिटिया जेकर नाम रहल सीमा एक बेटा जेकर नाम रहल संदीब लेकिन संजोग देखाए बाबू शत्य बिजय सिंग यादो जो फाउज के जवान थे सीमा पर आतंकी हमला के दवरान सत्त विजय सिंग की मौत हो गई सहीद हो गई अजब सहीद हो गई तो पहले आप लोगों को पता है जब पहले लोग सहीद होते थे तो सिर्फ वर्दी बेल्ट टोपी जूता घर पे आता था जमानों की बाड़ी नहीं आती थी ना कुछ रुपिया पैसा मौजा मिलता था एपैसा और जमानों की बाड़ी कव से आने लगी और नई सोचानवे में धर्ती पुत्रमानी मुलायम शिंग्यादोजी रक्षा मंत्री हुए थे जो जमानों के दर्द को समझे बुझे कि हमारे हिंदूस्तान के जवान हमारे ही रक्षा में हमारे देश की रक्षा में सहीद हो जाते हैं और घर पे लास्तक नहीं जाती है सहीद की बाड़ी नहीं जाती है ऐसा नहीं होना चाहिए बार धर्ती पुत्रमानी मुलायम शिंग्यादोजी एलान कर दिये कि अगर आप सीमा पर कोई फोजी जवान सहीद होता है तो उसकी डेट बाड़ी उसके घर पहुचाया जाएगा और दस लाख सहीदी रास देने के लिए एलान किये माननी निता जी अब देखिए तब तो ये लागू नहीं था कि कोई फोजी जवान सहीद हो जाएगा सन उन्नैस सो तिहत्तर में सत्य विजय यादोजी सहीद हुए थे घर पे कुछ नहीं आया था आर्थिक इस्तिती बड़ी खराब थी परिवार का गुजारा बेचारी माई कैसे करें एक बिटिया सीमा बेटा संदीब के लेके बेचारी लोगन का मजदूरी कईके हो अपने बेटा के और बिटिया के पढ़ाई के जब हाई स्कूल इंटर करा लली तो एक दिन अपने बेटा संदीब से मतारी कहत बानी का कहत था ही माश्टर साथ तर्ज लगल बार अचारक लाज गोरी कचारा बनावलू अचारक लाज गोरी कचारा बनावलू ओढ़नी लिलाम भई बजरिया में गोरी धसल बाडू हमारी नजरिया में इतर तर्ज राहल है लेकिन संदीब का मतारी बिधवा है बिधवा का पीड़ा आप लोग समझत थाईए बाबू बड़ी मुश्किल जिन्दगी हो जाली एक दिन अपने बेटा संदीब के बईठाई के कहत शाई मतारी कहली का माश्टर साहब बाउर्पी पंतिया में खलके मेहा नातिया बाउर्पी पंतिया में खलके मेहा नातिया तुई जुनके रतिया जुटावे लगली माई हीरावाके माई हीरावाके यापनेचे तावे लगली माई हीरावाके यापनेचे तावे लगली माई हीरावाके यापनेचे तावे लगली माई हीरावाके घर केहा लादलाल हाव तोहर सोज्छा घर का हलादलाल हम पर खोज्छा सीमा के शाति बाते का पाराके बोज्छा कही कारा जाके मोकरी चेतावे लगलू माई ही रावाके याखाने बतावे लगलू माई ही रावाके याखाने बतावे लगली माई ही रावाके याखाने बतावे लगली लगली बेटा इंटर तो के कौनों इस्तिती से करा जाली कैसे कैसे तो के पढ़ाय लिखाय के इंटर करा दली बेटा लेकिन अब आगे हिम्मत नाबा पढ़ावे बदे असुना बेटा तो हर अही पीठी पर के तो हर बहिन सीमा बा घर में सयान हो गई लगल ओकर भी साधी बिवाह करे के बा अब कुल घर को बोजह अब तो हरे उपर आए गया तो बेटा एक काम करा अब तु कही को उनों काम धूड़ा को उनों सहर परदेश में जाए के पैसा कमा जो उन्हें से परिवार भी चली ओकरे बात और बहिन का साधी भी करे के बा साधी भी हो जाई एव बात के बाबु संदी बड़े गवर से सुनलन को ना ठीक बा माई जब कहत बाडू तो जात बनी को उनों सहर में जरूर को उनों नोकरी करव अब बड़े धों ध जब ले बाबू पकल अली कलाया कली है बेटा सुन देख एक बात हमार और तुग वर से सुनली कवन बात बा उबिधवा मतारी बतावो थी माश्टर सहाब कि कोरी कहतरी असा शुदा ही आजा मावली आरे कोरी कहतरी असा शुदा ही आजा मावली आमरीत डालैली जो रनावा रादा हो साद मानमो है बिधवा मतारी अपने बेटा संधीप का कलाई पकड़ के कह थाई का कि माई बाउ रही अकाहल आसु भरन नया नवा करिया जानी भाव जे कैनो करिया ही रवा हो घरवा हो जाई आन्हार अकाह संदीप माई कहे डेरा वावेलू अकायार वाला पाठया जहा मके पढ़ावेलू कहाली देखा धो गयल शेनुरा वाही रवा हो घरवा हो जाई आन्हार माई अपने बेटा का कलाई पकल लेही गली देखी रहा कमाई बदेत कोहत बनी परिवार का बोजा तोरे सर पे बाथ बेटा देख को उन्हों देश पर देश में चल जई है ठेला खिचली है रोड पर माटी फेक ली है क्योंकर कपड़ा दोई के दस रुपिया कमाली है बेटा लेकिन भाउज में जाए कि मस सची है संदीप उठके खड़ा होगे लगा खड़े रहे माई इस तु का कायर वाली बात कर थो अरे तो हर बेटा पठावा जवान बादा हिम्मती बादा अच्छा यी बतावा पठा पूजिये के बारे में सोच लई तो कोन गला सोच लई माई कले अरे लाल तु का कहें लगले रहे हम तो के कमाये के कहा थैला भारती होके के थोरी ने कर थैला कि तु हमरे बात के दुहरावत है फाज के बारे में तो के बिलकुल ना सोचे के बादा संदीप कला ठीक हम फाउज के बारे में बिल्कूल ना सुचा और इसे हमके भी फाउज कनो करी ना पसंद भागा अब संदीब का करिलन दिरे दिरे समय बीतल दू चार शे दिन का समय बीतल भागा तो कले माई देखा तू सही कहलू है कि परिवार का बोजा अमरे सर पे बागा बिशार बदल जा थेला मुंबाई टिकट कटोले संदीब अम मुंबाई के लिए रमाना भाइलन अब मुंबाई के लिए जब रमाना भाइलन तो भयल का एक लाइन गीत लगल मास्टर साहब हारी मोरकुवरा कनाया हो बोलावला बसुरिया बजाई के हारी मोरकुवरा कनाया हो बलावला बसुरिया बजाई के आरे माई कशुनल जब की बतिया हो छातिया में बान जा सलागे माई कशुनल जब बतिया हो छातिया में बान जा सलागे माई कशुनल जब बतिया हो छातिया में बान जा सलागे इलहाबाद पहुचा घर से कारे के नो कारिया माई कशुनल जब बतिया हो छातिया हो छातिया में बान जब कारे के लोकारिया रहिया में भीड़ देखल भारी के अनजारिया रूकिके उपूछे वोई बखतिया हो छतिया में बान जास लागे संदीप ट्रेन में बैठ लाएं पहुच गई लाएं इलहाबाद जब इलहाबाद इस्टेशन पर पहुच लन तो देखा तुम इस्टेशन पर बड़ी भीड़ अपार भीड़ बाद संदीप सोचे लगलें कि एक ऐसी भीड है संदीप ट्रेन से उतर के बाबू ओई भीड़ी या में भूशी गई लें इटे बुढ़ाओ दादा राला तजाई को नहीं से पूछ थोँआ कि ए चाचा ए चाचा ए चाचा इस्टेशन पर कैसन भीड़ ए लोग कहां जात बड बुढ़ाओ दादा बतावत हुँआ का बतोल माश्टर साब अरे सेना कभरती हो ले ही रवा जननी डड़ धीरों की यहां उतारे यर्थी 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 कला रहे बेटा तो आके पता नावा कोल खुली सेना का भरती हो खे वाली बाँ इलाइका सब तैयारी कई ले हुआ कोल भरती देखी है अब संदीप का मनवा आग पीछ करे लगल बस भीडिया मसे आई के इस्टे सनवा पर बैट ही गई ले अब बैट के संदीप सोचे लग माने मुझको मना किया माने मुझको मना किया उस जगा नहीं मैं जाओंगा फिर यंतर मनलकार उठा किसमत को मैं अजमाओंगा जिगर में जोस लगाया सब पास अपसर हुंकार भरा शिक्षा की सनव जब दिखाया किसमत भी जैकार उठा एया बाबू शंदीप का मनवा सोचत वकिरे माई भाउज में जाय से मना कर ले भाउजी जमान माई के पसंदना हमे अई हम का सोचतिला भरती ना देखो हम में तो मुंबई जाये के बाद फिर शंदीप का एक बार मन आगे पिछे करे लगले नहीं नहीं मेरी माँ मना की है न लेकिन ए तो भी एक माँ है ये धर्ती माँ और मेरी माँ जो मुझे जनम दी है तो चलता हूं एक बार अपने किस्मत को आजमा लेता हूं संदीप भीवई भीडिया में सामिल हो गई ला ये भईया चली गई लिए भरती देखा है अब देखा अब मुंबई ना गईलन अब भरती देखा है गई ला माइस्टर साब तब कभेल गीत बदल गई लई अरा जूलाने आका गुजाबा अरा तूटलय राजा जमानी आसे गाडिया थूटलय राजा बिरहाम भाब माइस्टर साहब और सनद पर देखे और सनद पर देखे सत्त पिजाली खलय साहब खुशी में चहारा सबकर खी ललय साहब जियों पहादूर नाम शे अरे पहादूर बाप कहें पहादूर बाप बेटा अहो गईला भरती उपाद निहला फेटा अरे घर आक्या माईसे जूट पो ललय साहब अखुशी में चहारा सबकर खी ललय साहब अरे घर उपादूर आक्या माईसे जूट बाप कहें पहादूर पुशी में चहारा शाब कर खी लं रही साहब समत आजमावे बदे खुली भरती भा भरती हो गई लन अजब भरती हो गई लन जब सेना के अधिकारी डाकोमेंट देख लन कले अरे यार यार यह तो बहादूर पाप का बेटा है जो आतम कवादियों से मुटभेड हुआ था जो आजमर छठियाओं का रहने वाला फौजी सत्विजय यादव जी उन्हीं का बेटा सहीद फौजी का बेटा है संदीप है पहादूर पाप का बेटा है पूरा क्षेना में खलवली मच गई एक शेर मिल गया अब संदीप कईलर का अब घरे आई लन अजब घरे आई गई लन तो माई से इना बतो लें कि माई हम फाउज में भरती हो गई लिए बतिया के छुपाए लें अशंदीप माई से कलें के च्छा माई ए वो सवाल तो से इसे हमके फाउज में जाए सेंके कहें तु मना करत रहा लू माई कली हरे लाल तो के यह लिए मना करत रहली पगला तो के पता ना आ भा हम रे मां क क संदूर ऊज़री गया लिए तो हर बाप, भौजी जमान रलन, सहीद हो गए ले कुछ याता पता ना चलल रही रहा, यही से हमके भौजी लोगन से डर लगए ला, यही से तो कहा मना कली कि भौज के सपना कभो मत देखिये बेटा, संदीब गनम आई, जब तो मना कदलू, तो यह भौजी का सपना हमरे द दिल से निकल गया, तो हर बेटावां नागपुर में बैंक में नोकरी पाई गया, अब बड़ी रुपया तो हर बेटा कमाई, भार दुवार बढ़ियां बन जाई, बहीन शीमा का साधी बढ़ियां से करवे, एकदम टेंसन माई अब मत लिहा, चार शे दिन का छुटी हमक ट्रेनिंग देल आला, तभयल कमाश्टर साहब पहपट कलाई बाई जंबू सरहत पर ड्यूटी लागल, जू मैं प्रेमक का डाली हो, अदिन्य रायल साधी के, अब सर से कहा वो छाली हो अरे चुटी देदा जब की, अरे चुटी देदा जाई भावन दिनावा साधी के, अमाई जो हतोई है भरन या नवा दिनावा साधी के ए बाबू, ठ्रेनिंग पर गई ले संदीप, पहिली पोस्टिंग कहां बाँ, जम्भू कश्मीर जमान ट्यूटी पर तेनाथ, धीरे धीरे समय भी तरवा, माई के फोन करना है, वहला माई, एक दोम हम ठीक ठाक बानी, इह बतावा कि तू कईसे बढ़ू, माई करिया रे लाल हम हुँँ तर ठीक ही ला, जब से तू बैंक में नोकरी पोले हुआ, तब से हम बहुत है खुश सदी सेट करा, अब बहिन के साधी में सामिल हो जाई, ए बाबू, संदीप चाकर के, बड़े अफसर साहब से छुटी का निवेदन पत्र देते हैं, कि साहाब मुझे छुटी चाहिए, मेरे घर मेरी बहाइन की साधी पड़ी हुई है, साहाब बोले नहीं, छुटी तो नही मिल पाएगी, क्योंकि हिमाले शिखर पर कुछ आतंकबादियों की हरकत दिखाई दे रही है, तेस खतरे में है, छुटी नहीं मिरेगी, ए बाबू, निरास हो गया, फोजी जवान संदीप, निरास को दे करके, मेजर साहब बोले कि ठीक है, तुम टेंशन मत लो, मा से अप ने रूम पर फोन करें, माई से कलम माई, साधी क जोर जुटाओ बढ़िया से करी हा, साधी से तीन-चार दिन पहले हम और हमार साहब जरूर आई, टेंशन बिल्कुल मत लेहा, लेकिन भाईया हो, ओही बीच में होत का बामास्टर साहब, एक वोर खातारे में, पाडल बावता नवा बाबू, एक वोर बाही नीके, साधी आक प्याँ, साधी किसे नावा हो, चालाला जावा नावा बाबू, बाबा पारूद पे, बाबा पारूद देखा, पीठी आप्यबा, चीपी के पोजी सन लिहाला, देशका जवानावा भाईया, काला जाएला तोपिया देखा, रानावा मधा, ये कदीन आग उगले, बीरावान का तोपिया भाईया, पाचा दीन भैली नावा इधू अधा, शठावे दीन हाटे लगले, पीछे दूशु मनवा भैला, गीजाई तिरांडा उडा मला जुझा, ए बाबू, पापी पाकिस्तानी, आतंकबादी हमारे हिंदूस्तान पर चड़ाई कर दिये थे, लगातार पांच दिन लडाई जारी थी, पारे हमारे हिंदूस्तान के फ़वजी जवान, हिंदूस्तान के जवान बोलते हैं, जहिंद का नारा लगाते हैं, बोलते हैं, भाराद माता की, पंडे माताम, ललकारते हुए बाबू, हिंदूस्तान के जवान, आगे कदम बढ़ाते हैं, गजब हो गयलो भाईया, भाउजी जवान, संदीब का पैर फिसल गए, अजब संदीब का पैर फिसलल, संदीब गिरत हो है, उच्ची चोटी से संदीब जब लडखरा के गिरे सुरुभाईलन, तब तक बाबू ओ आतंकबादी पापी, पाकिस्तान के जो आतंकबादी थे, कुछ बचे हुए थे, निशाना साथ करके बाबू, संदीब के उपर गोली चला देते हैं, तुस्मनों की संसनाती हुई गोली आई, और संदीब को चलनी कर देती है, संदीब सहीद हो गया बाबू, गजब हो गया, यहर बहिन का साधी, माई घरे जोहत बाबेटा यवे कहले रहा, बेटा ना आया, साधी के दुईये दिर रह गया, फोन लगत ना बाब, कुछ समाचार मिलत ना बाब, माई पागल होई कि अपने बेटा का रास्ता जोहत है, लेकिन करे का दुआरे बरात आई गया, साधी ह बाबु सुवेरे का जब बिदाई होत बहो भाईया, ठब घजब हो गया, अच्छा घजब का भेल मास्टर साहब बिदाई वक्ता या इल जब, सेनवाली गोडिया, असी मा के कान में तब गोईल मा खबोरिया अरे गाली से तबूत निकालल देखा तहिया, जो हमाई बाउ रहिया, ओ बेटा कर रहिया ए भाईया यहार बिदाई का रसम जारीबा अग खुशी के माहुल में बाबू हो, गम छा गया दुआरे पर सेना की गाड़ी, जब गाड़ी आई तो एक बार नात रिशेदार सब में खलबली मच गई दरवाजे पर फउजी जमानों की गाड़ी किसी के समझ में कुछ नहीं आ रहा है, क्योंकि परिवार के लोगों को सबको यह पता है कि संदीप बैंक में नौकरी करता है नागपूर में संदीप नागपूर में बैंक की नौकरी करता है तो किसी को विश्वास नहीं था कि संदीप फउजी जमान होगा अब जब दुआरे गाड़ी याईल भाईया हो उस पे लिखा था ताबूत पर सहीत संदीप यादव सठियाव आजम गड़ अरे बाप रे बबबबा हाथ म मेहदी लगल बहिन के कलाई में चूड़ी मांग में सिंदूर लहंगा चुनरी सब बेकार हो गया है सब कुस गम में बदल गया है गईल बहिन ओई ताबूत परगिर के रोव लगली बाबू देखानी माई रोव धाई के हीरवा कलाशिया अरोव असीमा तोड़ी गईला नातवा करासिया अरे राखी बान आपके करी कलाई भईया जो हमाई बाउ रहिया ओ बेटा कर रहिया सरहो सिंगार में बहिन बाई बाबू लास पर जाकर के गिर जाती है सवाल करती है अरे पगला भईया जनम जनम का नाता तोड़ गईला अरे भईया पगला तू तो जूट बोला भईया कि हम बैंक में नोकरी कर थाई परिवार के केऊ के पता नाराल भईया कि तू फोजी जवान हुआ बहिन बाबू गिरती है बेहोस हो जाती है अम माई छाती पीट पीट के लसिया पर गिर के रोवत है बेहोस हो जाता ही जब होस में वथाई माई तो बार बार इहे बतिया कहत रली हो भईया पत्थल सकलेजा पिखल जाएगा कहत कर अली माश्टर साहब कह माई जूट बोलिके कईला धोका भारी हमसे कहला पाएंकावा में हाई आधिकारी भाईदा संसकार तुटला रथक का पहिया जो है माई पाव रहिया वो बेटा का रहिया गोर करेंगे बाबू माई बार बार छाती पीट के रोई के यह बतिया कह रहिया हीरा तो इसे मना कईले रली रेलाल सब सपना देख लिए कुल नोकरी कईले लेकिन पाउच को नोकरी मत करिये हीरा अरे पगला तो हमसे जूट बोले नागपुर में बैंक में नोकरी करी रहा आज है हमके दिन देख ले रेलाल माई गिरली बाबु बिखोस हो गई ली सेना के जवान गाउं के लोग गाउं के प्रधान सभी लोग ले जाकर के बाबु अंतिम संसकार कर देते हैं अंतिम संसकार तो हो गया मैं हाथ जोड करके पुरे देशवासियों से कहना चाती हूं कि एक भाउजी जवान की जिन्दगी क्या होती है जराए आप लोग सोचिए भाउजी जवान सीमा पर पहरा देते हैं तो हम लोग सुख चैन की नीद लेते हैं भर पेट भोजन कर पाते हैं अगर हमारे हिंदुस्तान के जमान हम जैसे आप जैसे अगर चैन की नीद सीमा पर लेना शुरू कर देंगे न तो पाकिस्तान वाले बाबू आ करके यहां तक जंडा गार लेंगे लेकिन आप देश सुरक्षित है तो हमारे हिंदुस्तान के भाउजी भाईयों की देन है मैं हाथ जोड़ करके निवेदर करती हूँ अपने देश के नेताओं से कि हमारे भाउजी भाईयों का सम्मान होना चाहिए आखरी लाइन बामाश्टर साहब गुरुब्हारी गुर्गणेश गुरुराम लाल गुणकारी स्वर्ग गये चंद्रीका कभी बच्चन्जी बने पुजारी अरे से नाक भरती होले हीरवा उजाला कभी मुशापी धन्य हिंद की धरती से नाक भरती होले हीरवा ये हिन्द पंदे मात्रम